So hey guys what's up welcome back to our own channel तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 12 vistas बुक का सबसे लंबा और सबसे इजी चैप्टर एंड इस चैप्टर का नाम है the enemy written by Pearl S Buck तो ये जो स्टोरी है ना, वो वर्ल्ड वॉर सेकेंड के दौरान का है, जिस टाइम पे अमेरिका और जापान के बीच में बहुत ज़्यादा दुश्मनी हुआ करता था। और इसी टाइम पे होता क्या है कि एक जापानीज डॉक्टर के घर के सामने एक बहुत ही लाचार सिचुएशन में, बहुत ही मीन्स खराब सिचुएशन में एक अमेरिकन सिटीजन दिखता है। बेसिकली वो एक अमेरिकन प्रिजनर होता है जिनको जापान के सोल्जर्स ने पकड़ा था। अब यहाँ पर उस डॉक्टर के पास बेसिकली दो ऑप्शंस रहते हैं। पहला कि वो उस आदमी को पकड़ के जापान के पुलिस को सौंप दे, जो कि कोई भी नॉर्मल जापानीज सिटीजन करता, क्योंकि उस टाइम पे जापान और अमेरिका के बीच में लड़ाई हुआ पड़ा था एंड कोई भी जापानीज एक अमेरिकन व्यक्ति को लाइक नहीं करता था। एंड दूसरा कि वो अपना डॉक्टर का धर्म निभाए एंड उस आदमी का ट्रीटमेंट करे। तो यही हमें जानना है इस स्टोरी में कि उस डॉक्टर ने उस प्रिजनर के साथ क्या किया। एंड अगर आप इस सिचुएशन में होते तो आप क्या करते, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैं तो पहले उसका ट्रीटमेंट करता, क्योंकि ऑफकोर्स मैं एक डॉक्टर हूँ एंड मेरा ये धर्म है कि मैं लोगों को ठीक करूँ। एंड फिर उसके बाद मैं अपने देश के प्रति भी उस मीन्स अपना फ़र्ज़ निभाता एंड उसको पुलिस के हवाले कर देता। तो ये मेरा ओपिनियन था, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना एंड जिसका बेस्ट होगा उसको मैं पिन कर दूंगा। तो चलिए फिर इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो जो चैप्टर स्टार्ट होता है तो उसमें सबसे पहले उस डॉक्टर के घर के बारे में बताया जा रहा है। तो उस डॉक्टर का नाम था डॉक्टर सदाऊ एंड उनका जो घर था वो बेसिकली कोस्ट के किनारे था, मतलब कि एक समुद्र के किनारे। उनका जो घर था वो एक बड़े से चट्टान या फिर पत्थर के ऊपर सिचुएटेड था एंड वो एक स्क्वायर शेप का घर था। अब इसके पीछे भी एक रीज़न है कि वो अपना घर पत्थर के ऊपर क्यों बनाए। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि उनका जो घर था वो कोस्ट के बगल में था, मतलब कि समुद्र के बगल में, एंड उस समुद्र में बहुत बड़ी बड़ी लहरें भी आती थी। एंड डॉक्टर सदाओ ये जानते थे कि उनका घर मीन्स हो सकता है कि उन लहर से डैमेज हो जाए, तो इसीलिए वो अपना घर को पत्थर के ऊपर बनवाते हैं। एंड उनके घर के आसपास काफ़ी सारे टिल्टेड पाइन ट्रीज भी थे, मतलब कि वो पेड़ झुका हुआ था एंड डॉक्टर सदाओ अपने बचपन में उस पेड़ में नंगे पाँव चढ़ते भी थे। इसके बाद डॉक्टर सदाओ हमें बता रहे हैं कि उनका जो बचपन था वो वहीं पर बीता है एंड उनके जो फादर है वो उनको बचपन में अलग अलग आइलैंड में भी लेके जाते थे, मतलब कि उनको घुमाने के लिए वहाँ पर लेके जाते थे। एंड इन छोटे छोटे आइलैंड्स के बारे में उनके फादर उनसे हमेशा कहते थे कि ये छोटे छोटे आइलैंड स्टेपिंग स्टोन से जापान के, जो कि फ्यूचर में जापान को आगे लेके जाएगा। एंड जब डॉक्टर सदाओ अपने पापा से पूछते थे कि ये आइलैंड हमें कहाँ लेके जाएगा, जापान को कहाँ लेके जाएगा, तो उनके फादर का आंसर था कि हू नोज, मतलब कि मुझे भी नहीं पता, क्योंकि हमारे फ्यूचर को कोई भी लिमिट नहीं कर सकता है एंड हमें डिसाइड करना है, हम ही डिसाइड करते हैं कि हम अपने फ्यूचर को किस डायरेक्शन में लेके जाएंगे। एंड ये बात डॉक्टर सदाओ के दिमाग में एकदम छप सी जाती है। डॉक्टर सदाओ के फादर उनसे कभी भी हंसी मजाक नहीं करते थे, लेकिन इसका मतलब तो ये बिल्कुल भी नहीं था कि वो इनसे प्यार नहीं करते। इनफैक्ट वो इनके लिए काफ़ी पेन झेले हैं, मतलब कि बहुत स्ट्रगल किए हैं। डॉक्टर सदाओ के फादर एजुकेशन को बहुत इंपॉर्टेंट मानते थे एंड इसीलिए वो उन्हें अमेरिका भेज देते ताकि वो अच्छे से सर्जरीज एंड मेडिसिन के बारे में पढ़ाई कर सकें। उन्होंने उनको आठ साल के लिए अमेरिका भेजा था ताकि वो वहाँ पर रह के पढ़ाई कर सके, तो वो गए थे 22 की एज में एंड वहाँ से आए थे 30 की एज में। एंड उनके फादर मरने से पहले डॉक्टर सदाओ को बहुत बड़ा साइंटिस्ट एंड बहुत बड़ा सर्जन बनते हुए देखे थे। एंड डॉक्टर सदाओ इतने फेमस इसलिए हो गए थे क्योंकि वो जिस मेडिसिन पे काम कर रहे थे, अपना रिसर्च कर रहे थे, तो उस मेडिसिन को अगर कोई चोट के ऊपर लगाए या फिर घाव के ऊपर लगाए तो वो उसे आराम से ठीक कर देता। अब क्योंकि जो टाइम था वो वर्ल्ड वॉर का टाइम था, मतलब कि उस टाइम पे वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, तो जितने भी देश के सोल्जर्स थे, आर्मी मैन थे, तो वो गए हुए थे अलग अलग कंट्री वॉर के लिए एंड उनके साथ डॉक्टर्स की टीम भी जाती थी, क्योंकि अगर कोई सोल्जर्स को मीन्स कोई सोल्जर अगर इंजर्ड हो जाता है, उसको गोली लग जाता है, तो ये डॉक्टर उनका इलाज कर पाए। एंड डॉक्टर सदाओ को उनके साथ नहीं भेजा गया था। अब उनको इसलिए नहीं भेजा गया था क्योंकि वो एक रिसर्च वर्क पे थे, वो रिसर्च कर रहे थे उस मेडिसिन के ऊपर जो कि एक वॉन्ड को ठीक कर देता था, तो इसलिए उनको जापान में ही छोड़ दिया गया था ताकि वो अपना स्टडी को पूरा कर पाए। एंड इसके अलावा एक और रीज़न था, वो ये था कि एक जापान के बहुत बड़े जनरल थे जो बूढ़े हो गए थे एंड उनको किसी भी वक्त ऑपरेशन की जरूरत पड़ सकती थी। एंड क्योंकि डॉक्टर सदाओ बहुत फेमस एंड बहुत अच्छे सर्जन थे, इसीलिए उन्हें जापान में ही रुकने को बोला गया था। अब यहाँ पर हमारे इस चैप्टर के ऑथर हमें बताते हैं कि जिस टाइम पे डॉक्टर सदाओ वहाँ पर रह रहे थे, उस टाइम पे वहाँ पर मीन्स उस कोस्ट के बगल में बहुत ही गर्मी पड़ रही थी। एंड कोस्ट के पास अगर दिन बहुत ज़्यादा हॉट होता है तो ये भी आपको सुनने को मिला ही होगा या आप जानते होंगे कि रात बहुत ही ज़्यादा चिल्ड होता है, बहुत ठंडी ठंडी हवा बहती है एंड वातावरण बहुत ही कूलिंग होता है, मतलब चिल्ड होता है। तो यही सब चीज़ डॉक्टर सदाओ के घर के आसपास हो रहा था एंड डॉक्टर सदाओ ये सब चीज़ को देख के मीन्स बहुत ही मजे में रहते हैं। उनके घर के आसपास जितने भी आइलैंड्स थे जो कि वो देख सकते थे अपने घर से, तो वो अब छुप गए थे उन फॉग के नीचे। अब फिर डॉक्टर सदाओ थोड़ा एनालिसिस करते हैं, वो ये दिमाग लगाते हैं कि जिस स्पीड से आइलैंड्स को फॉग ढक रहा है, अगर उसी स्पीड में उनके घर के तरफ फॉग बढ़ेगा तो हो सकता है कि उनका घर को भी फॉग ढक दे। एंड फिर थोड़ी देर बाद वो ये भी देखते हैं कि उनके घर के आसपास जितने भी पाइन ट्रीज थे वो भी उन फॉग के कारण ढक रही है। इसके बाद डॉक्टर सदाओ अपने रूम में जाते हैं जहां पर उनकी वाइफ हाना एंड उनके दो बच्चे उनका इंतजार कर रहे थे। एंड उनकी वाइफ ने डार्क ब्लू कलर की एक गाउन पहन रखा था क्योमोनो के ऊपर। अब क्योमोनो वहाँ का कोई ट्रेडिशनल ड्रेस होगा, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। फिर हाना रूम से बाहर आती है एंड डॉक्टर सदाओ के हाथ में हाथ डाल के खड़ी हो जाती है एंड फिर एक प्यारा सा स्माइल भी देती है एंड बहुत ही क्यूट सा एक रोमांटिक मोमेंट वहाँ पर बन जाता है। फिर डॉक्टर सदाओ हमें बताते हैं कि उनको हाना कहाँ पर मिली थी। वो हमें बताते हैं कि वो हाना से सबसे पहले अमेरिका में मिले थे जब वो वहाँ पर पढ़ने के लिए गए थे। एंड डॉक्टर सदाओ ने हाना से तुरंत प्यार व्यार करके शादी नहीं कर लिया था क्योंकि उनको पता था कि उनके फादर कभी भी उनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वो हाना जैसी एक रिस्की लड़की को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे जो कि उनके टाइप की नहीं थी। एंड इसीलिए उन्होंने टेस्ट किया, ये पता लगाया कि जो हाना है वो जापानीज है ना, तो उनको पता चलता है कि हाँ वो एक जापानीज लड़की है। एंड फिर उनके बाद उसके बाद वो शादी करते हैं। मतलब कि पूरा छानबीन जांच पड़ताल करने के बाद डॉक्टर सदाओ हाना से शादी करते हैं। फिर डॉक्टर सदाओ हमें बताते हैं कि वो बहुत लकी है कि उनको हाना जैसी एक लाइफ पार्टनर मिली है, क्योंकि अगर वो हाना से नहीं मिलते तो पता नहीं अभी वो कहाँ होते, उनकी लाइफ में क्या चल रहा होता। फिर डॉक्टर सदाओ हमें बताते हैं कि वो हाना से सबसे पहले एक अमेरिकन प्रोफेसर के घर में मिले थे एंड वो जो अमेरिकन प्रोफेसर थे एंड उनकी वाइफ थी वो बहुत ही ज़्यादा काइंड थी, क्योंकि वो दोनों का ऐसा मानना था कि जो फॉरेन कंट्री से बच्चे वहाँ पर पढ़ने को आते हैं वो उनके लिए कुछ अच्छा करे, उनका मीन्स उनको अच्छे से ट्रेन करे, उनका भला करे। हालांकि वो बात अलग है कि स्टूडेंट्स उनके घर जा जा के बोर हो गए थे, लेकिन वो लोग दोनों बहुत ज़्यादा काइंड थे, इसलिए स्टूडेंट वहाँ पर जाना छोड़ते नहीं है, वहाँ जाते ही रहते हैं। डॉक्टर सदाओ बताते हैं एंड वो हाना से भी कई बार कहते हैं कि वो उस दिन जिस दिन वो लोग दोनों पहली बार मिले वो शायद प्रोफेसर के घर में जाते ही नहीं, क्योंकि उनकी जो वाइफ थी, प्रोफेसर की जो वाइफ थी वो बहुत ज़्यादा टॉकेटिव थी एंड उनका घर मीन्स उनका रूम बहुत छोटा था। लेकिन फिर अचानक से उनको क्या हुआ, डॉक्टर सदाओ उस प्रोफेसर के घर में जाते हैं एंड फिर हाना से मिलते हैं फर्स्ट टाइम। हाँ भाई कैसे नहीं जाते, लाइफ पार्टनर मिलनी थी तो जाते ही। खैर हाना एक नई स्टूडेंट थी एंड डॉक्टर सदाओ सोचते हैं कि अगर ये लड़की जापानीज हुई तो ही उनसे वो प्यार करेंगे एंड आगे का सोचेंगे। खैर डॉक्टर सदाओ फिर प्रेजेंट में आते हैं एंड वो बताते हैं कि इस टाइम पे जब उनकी वाइफ उनका हाथ पकड़ी हुई है तो उनको मीन्स वो फीलिंग बहुत अच्छा लग रहा है, उनको वो फीलिंग काफ़ी प्लेजर दे रहा है। फिर यहाँ पर हमारी ऑथर हमसे बता रही है कि डॉक्टर सदाओ एंड उनकी वाइफ का मैरिज हुए बहुत दिन हो गए एंड उनके दो बच्चे भी है, लेकिन फिर भी जो अभी का फीलिंग है, मतलब कि जब उनकी वाइफ ने उनका हाथ पकड़ा तो उनको बहुत अच्छा लगा, उनको मीन्स वो बहुत अच्छा फील आया। फिर वो उन दोनों के मैरिज के बारे में बताती है, वो हमें बताती है कि उन दोनों का मैरिज ऐसे ही नहीं हो गया, मतलब कि वो दोनों प्यार करते थे, वो लोग दोनों अमेरिका में अपना पढ़ाई कंप्लीट किए एंड then फिर वो वापस जापान में आए। जो हाना है वो डॉक्टर सदाओ के पेरेंट्स से मिली, मतलब कि फादर से मिली एंड फिर उन दोनों ने बहुत ही कल्चरल स्टाइल में, मीन्स जो जापान का कल्चर है ना उसके हिसाब से ओल्ड स्टाइल में अपना मैरिज कंप्लीट किया। एंड फिर जो उस टाइम का मोमेंट था वो और भी ज़्यादा रोमांटिक बनने लगा। जो हाना है वो डॉक्टर सदाओ के हैंड से अपने फेस को टच करने लगी एंड फिर इसके बाद जैसा कि हर मूवी में होता है कि कुछ ना कुछ चीज़ आकर के इनको इंटरप्ट कर देता है, इनको डिस्टर्ब कर देता है, तो ठीक वैसा ही इस स्टोरी में भी होता है, क्योंकि ये रोमांटिक मोमेंट भी ज़्यादा देर तक लास्ट नहीं करता है, क्योंकि उनको फॉग में कुछ अजीब सा दिखता है।
हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
वो ध्यान से देखते हैं तो उनको दिखता है कि एक आदमी फॉग से धीरे धीरे चल के बाहर आ रहा है एंड उसको देख के ऐसा लग रहा था जैसे मानो समुद्र ने उसको फेंका था, मतलब कि वो बह के कहीं से आया था। वो इंसान पूरे अच्छे तरीके से विजिबल तो नहीं था, बट हाँ उसकी बॉडी का आउटलाइन जरूर दिख रहा था। उसने अपना हाथ अपने सर के ऊपर रखा हुआ था एंड वो बहुत ही मीन्स अजीब स्टाइल में चल रहा था, मीन्स लड़खड़ाते हुए चल रहा था। एंड फिर अचानक से वो इंसान मिस्ट में कहीं खो जाता है। फिर डॉक्टर सदाओ की वाइफ उनसे पूछती है कि हु इज़ दैट, मतलब कि वो कौन है। एंड फिर उनका हाथ अपने से छुड़वाती है एंड फिर दौड़ के अपने रेलिंग से नीचे उतरती है। वो रेलिंग के नीचे वाले बालकनी से देखती है तो उनको वो इंसान वापस से दिखाई देता है। एंड अब वो इंसान बेसिकली क्राउल कर रहा था, मतलब कि वो पैरों से चल नहीं पा रहा था एंड वो घसीट रहा था अपने हाथों से, अपने बॉडी को अपने हाथों से घसीटते हुए आगे आ रहा था। लेकिन वो इंसान अपने हाथों और घुटनों के बदौलत कितना ही आगे पहुंच पाता एंड अचानक से फिर वो वहीं पर गिर जाता है। फिर डॉक्टर सदाओ को ऐसा लगता है कि वो कोई मछुआरा होगा जो बह के वहां पर आ गया होगा। फिर उनकी वाइफ हाना उनसे कहती है कि यहाँ दूर दूर तक कोई भी मछुआरों का बस्ती नहीं है या फिर कोई भी मछुआरों का टाउन नहीं है। वो जिस एरिया में रहते हैं वहां पर बहुत ही शार्प रॉक्स है। एंड फिर इसके बाद जब डॉक्टर सदाओ उस आदमी के पास पहुंचते हैं तो उनको ये दिखता है कि उस आदमी जिस सैंड में गिरा हुआ है वहाँ का सैंड मीन्स लाल हो चुका है खून से। वो समझ जाते हैं कि इस इंसान को बहुत ही चोट लगा हुआ है एंड इस चीज को देखने के बाद वो तुरंत उस आदमी के पास पहुंच जाते हैं। वो ये देखते हैं कि उस आदमी का जो सर है वो सैंड में गिरा हुआ है, मीन्स सैंड में पड़ा हुआ है एंड उसने एक बहुत ही पुराना कैप पहन रखा था एंड उसके कैप में पानी भर चुका था। उसका ड्रेस भी पूरा गीला हो चुका था एंड जगह जगह पर फट चुका था। एंड फिर थोड़ी देर उसको ऑब्जर्व करने के बाद हाना को ये लग जाता है, उसको पता चल जाता है कि ये और कोई नहीं बल्कि एक वाइट मैन है, मतलब कि एक अमेरिकन है। वो इंसान बहुत यंग था, उसके लंबे लंबे बाल थे एंड उसको देख के, उसके फेस को देख के ऐसा लग रहा था कि उसको बहुत ही टॉर्चर किया गया है। उसके लंबे लंबे हेयर्स थे एंड उसकी जो दाढ़ी थी वो बहुत ही अजीब थी क्योंकि उसने बहुत टाइम से शेव नहीं किया था। एंड इसके बाद क्योंकि डॉक्टर सदाओ एक बहुत अच्छे सर्जन है, डॉक्टर है, तो इसीलिए वो उनकी बॉडी में उस घाव को ढूंढने लग जाते हैं। उनकी हाथ उस वॉन्ड को ढूंढने लग जाती है जो कि उसके बॉडी के लोअर बैक के नीचे था। एंड वो जो वॉन्ड था, वो जो घाव था, वो कोई पत्थर वत्थर के टकराने से नहीं लगा था, बल्कि वो एक गोली का निशान था, मतलब कि उस वाइट मैन को वहां पर गोली पड़ा था। एंड फिर डॉक्टर सदाओ उसको देख के कहते हैं कि इसको गोली लगे हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है एंड वो जो एरिया है वो पूरा ब्लैक हो चुका है क्योंकि जहां पर उसको गोली लगा है वहां पर पत्थर वत्थर के टकराने से उसको और भी ज़्यादा चोट लग गया है। एंड फिर उसको देखते देखते हाना उनसे कहती है कि देखो इसकी बॉडी से कितना खून निकल रहा है। एंड तभी डॉक्टर सदाओ उनसे कहते हैं कि अब हमें क्या करना चाहिए। एंड फिर ये बोलते बोलते क्योंकि उनके हाथ बहुत ट्रेंड थे, वो बहुत अच्छे सर्जन थे, इसलिए वो एक सी मॉस को ढूंढते हैं एंड वो उस सी मॉस को उसके वॉन्ड के ऊपर रख देते हैं ताकि और ब्लड ना निकले। सी मॉस बेसिकली एल्गे होती है जो कि समुद्र में उगती है या फिर समुद्र के कॉर्नर में बेस में उगती है। फिर उनकी वाइफ उनको बोलती है कि उस टाइम पे कोई भी मछुआरा या फिर कोई भी रैक पीकर समुद्र के पास नहीं घूमता है। एंड उस टाइम पे काफी फॉग हो गया था एंड कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा था। अब फिर जब उसका खून रुक गया था तो डॉक्टर सदाओ उठते हैं, मीन्स खड़े होते हैं एंड फिर अपने ही क्वेश्चन का आंसर देते हैं। उसने अपने आप से पूछा था ना कि अब इसका क्या करना है, तो उसी का वो आंसर देते हैं। तो वो अपने आप से बोलते हैं कि इस इंसान के लिए बेस्ट ये होगा कि हम इस इंसान को वापस से सी में डाल देते हैं। इसकी ब्लड तो रुक गई है, लेकिन अगर हम इस आदमी को अपने घर में रखेंगे, इसका इलाज करेंगे, तो हो सकता है कि जो पुलिस है वो हमें पकड़ के ले जाए, क्योंकि ये एक अमेरिकन है एंड अमेरिका मीन्स जापान का दुश्मन था उस टाइम पे। हाना भी उनकी बातों से एग्री करती है, लेकिन फिर भी वो उस इंसान को बार बार देखे जा रही थी। फिर डॉक्टर सदाओ ये भी कहते हैं कि अगर वो उस आदमी को पुलिस को दे देते हैं, पुलिस को सौंप देते हैं, तो पुलिस उसका तो मीन्स डेफिनेटली पुलिस उसको मार ही देगी। तो इसीलिए इस इंसान के लिए सबसे बेस्ट यही ऑप्शन है कि इसको हम लोग सी में वापस से डाल देते हैं। दोनों डिसाइड तो कर लेते हैं कि उस इंसान को वापस से सी में डाल देना है, लेकिन फिर दोनों के पास इतना हिम्मत नहीं था कि वो जीते जाते आदमी को सी में फेंक दे एंड वो दोनों बस खड़े होकर के उस इंसान को देखे जा रहे थे। फिर जब हाना उनसे पूछती है कि ये इंसान आखिरकार है कौन, तो डॉक्टर सदाओ उस इंसान के हैट को उठाते हैं और उसमें पढ़ते हैं यूएस नेवी।
एंड फिर वो अपनी वाइफ को बताते हैं कि ये एक वॉर प्रिजनर हो सकता है। तो ये जो बंदा है वो यूएस नेवी में काम करता है एंड मे बी ऐसा हो सकता है कि इसको जापान के लोगों ने या जापान की पुलिस या मिलिट्री ने इसको पकड़ लिया होगा, क्योंकि ये एक वॉर प्रिजनर है, क्योंकि ये एक अमेरिकन बंदा है एंड उस टाइम पे अमेरिका और जापान के बीच में बहुत ही भयानक लड़ाई हो रहा था। तो जो भी दूसरे कंट्री का सोल्जर पकड़ा जाता है तो उसको हम लोग वॉर प्रिजनर बोलते हैं। तो ऐसा हो सकता है कि इसको वो लोग पकड़ लिए होंगे एंड जब ये भागने का कोशिश किया होगा तो इसको पीछे से गोली लग गई होगी एंड ये फिर पानी में गिर गया एंड बहते बहते यहाँ पर आ गया। फिर डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि उनके लिए ये सिचुएशन कितना स्ट्रेंज है, अगर उस आदमी को चोट नहीं लगा हुआ होता, गोली नहीं लगा हुआ होता, तो वो उस आदमी को आराम से पुलिस को सौंप देते, क्योंकि उनके लिए, उनके देश के लिए all Americans are their enemies. And ये बात अलग है कि वो दोनों अमेरिका से ही पढ़ के आए, लेकिन फिर भी अगर कंट्री में वॉर होता है तो दूसरा कंट्री तो एनिमी बन ही जाता है। एंड इससे हम लोग को पता चलता है कि जो डॉक्टर सदाओ है वो अपने कंट्री को बहुत प्यार करते हैं, वो एक पैट्रियट है अपने कंट्री के लिए। लेकिन डॉक्टर सदाओ अब कहते हैं कि क्योंकि ये आदमी वोंडेड है, इसको चोट लगा है, तो वो ऐसे उस आदमी को समुद्र में भी फेंक नहीं सकते हैं। एज अ डॉक्टर वो उनका ड्यूटी है, उनका धर्म है कि वो उस आदमी को जिसको चोट लगा हुआ है उसको ठीक करे। अब इसके आगे डॉक्टर सदाओ क्या करते हैं ये तो हम जानेंगे अगले पार्ट में, क्योंकि ये वीडियो डेफिनेटली लंबा हो चुका है, अप्रॉक्स तेरह चौदह मिनट का बन चुका है। तो इसके अगले वाले पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले मिल जाएगा। एंड मीनवाइल आपको यहाँ पर गेस करना है, आपको ये प्रेडिक्शन करना है कि यहाँ पर डॉक्टर सदाओ क्या करने वाले हैं। तो हाँ, तुम लोग से मिलते हैं अगले वाले पार्ट में। तब तक के लिए अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया, अच्छा लगा तो लाइक कर देना एंड हाँ शेयर भी कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.